चलिए बच्चों, आज बात करने वाला हूं मैं important topics to get passing marks in CA foundation economics. काफी बच्चे डरते हैं कि सर कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स करके जाएं, बहुत ज्यादा सिलेबस है, ह्यूज सिलेबस है, है ना, टाइम लिमिट में कवर नहीं होता है, एमसीक्यू बेस्ड पेपर है, तो सर प्लीज बता दीजिए कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स करके जाएं ताकि हम लोग आसानी से economics के पेपर को निकाल पाएं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही जरूरी चीज बताऊंगा, क्या आखिरी तक वीडियो को देखना ना भूले, क्योंकि हर एक टॉपिक जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैं कवर कर रहा हूं इस वीडियो के अंदर, ठीक है। दूसरी बात, अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक शेयर भी करना है। अगर आपका भला हो रहा है तो बच्चे उनका भी भला होना चाहिए, एम आई राइट? तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। क्या है सर, सबसे पहले देखो मैंने डिवाइड कर दिया चैप्टर वाइज, आप देख सकते हैं। सबसे पहला चैप्टर की मैं बात करूं तो यह है nature and scope of business economics. इस चैप्टर से बच्चों आपने क्या क्या करना है ध्यान से देखो। मैक्रो एंड माइक्रो economics का कंसेप्ट अच्छे से करके जाना, इसके ऊपर क्वेश्चंस रहता है। उसके बाद पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव economics ये करके जाना है। नेक्स्ट economics के जितने भी नाम है आपके बुक के अंदर जो दे रखा है और उनके द्वारा जो थ्योरीज है या बुक है वो सारा आपने अच्छे से याद करके जाना, रट्टा मार के जाना, वो पूछा जाता है। उसके बाद लास्ट टॉपिक है बच्चों merits and demerits of capitalist, socialist and mixed economy, इसको अच्छे से करके जाना, इसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बस ये चार टॉपिक्स अगर आप अच्छे से करके जाते हैं तो आप आराम से ये चैप्टर क्लियर कर जाएंगे, है ना। अच्छी बात, देखो कितना आसान कर दिया मैंने, बहुत ज्यादा टॉपिक्स भी नहीं लेके आया हूं। अब आते हैं बच्चों chapter number two, that is theory of demand and supply. आपको पता है इस चैप्टर का वेटेज जो है ना बहुत ज्यादा है, chapter number two, chapter number three and chapter number four. तो मैं बात कर रहा हूं अभी चैप्टर नंबर टू के, तो इसके अंदर थोड़ा टॉपिक्स ज्यादा है तो वो तो करना पड़ेगा बच्चे, है ना, बट बहुत ज्यादा भी नहीं है। चलिए क्या क्या है, सबसे पहले ये पढ़ के जाओ फैक्टर्स अफेक्टिंग डिमांड। बहुत सारा है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो डिमांड को अफेक्ट करते हैं, है ना। Price of the commodity, price of the related goods आपने पढ़ा, इनकम, टेस्ट, प्रीफरेंसेस, बहुत सारी चीजें, तो वो एक डिटेल में रिवाइज कर लो, ठीक है। जिनके पास रिविजनरी बुक है उनको तो दिक्कत ही नहीं है, है ना। दूसरा है movement and shift of demand curve, क्या डिफरेंस है इनमें, ये अच्छे से पढ़ के जाना। Next concept of price, income and cross elasticity, बच्चों इसके ऊपर क्वेश्चंस रहता है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी दिया जाता है, ध्यान से करना है, ठीक है। इंपॉर्टेंस ऑफ डिमांड फॉरकास्टिंग, ये करके जाना, डिमांड फॉरकास्टिंग, ठीक है, इंपॉर्टेंस के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। Diminishing marginal utility, one of the most important concept है बच्चों, है ना, कंज्यूमर बिहेवियर में याद करिए। कंसेप्ट ऑफ कंज्यूमर सरप्लस, ये भी करके जाना है अपने। नेक्स्ट इसके बाद आता है बच्चों लॉ ऑफ सप्लाई, ठीक है। उसके बाद concept of elasticity of supply, उसके बाद concept of demand and supply can be used to determine the price, ठीक है, किस तरीके से हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये नौ टॉपिक्स हैं, ज्यादा भी नहीं है, ठीक है। Chapter number two that is theory of demand and supply से अगर करके जाते हैं तो अच्छा मार्क्स ला सकते हैं बच्चों।
अब आते हैं हम अपना नेक्स्ट चैप्टर पर, one of the most important chapter, that is theory of production and cost. इससे क्या क्या कवर करना है बच्चों आपने? प्रोडक्शन फंक्शन बहुत ही इजी टॉपिक है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप भी आपने कर रखा है। Law of diminishing returns to scale, long run वाला पढ़ा है आपने, है ना। Isoquant and isocost curve क्या है, इसके ऊपर जरूर क्वेश्चन रहेगा बच्चों। शॉर्ट रन लॉन्ग रन का कंसेप्ट जो है वो पढ़ के जाना है। टाइप्स ऑफ कॉस्ट, अलग अलग टाइप्स के कॉस्ट होते हैं, एक्सप्लिसिट, इंप्लिसिट और भी बहुत सारे हैं, है ना, हिस्टोरिकल कॉस्ट, बहुत सारे ऐसे कॉस्ट हैं, वो आपने करके जाना है मेरे बच्चों। नेक्स्ट आता है आपका economies and diseconomies of scale, ठीक है, economies and diseconomies of scale. तो ये टॉपिक आप करके जाइए, ये सात टॉपिक है टोटल आपके पास, तो ये सात टॉपिक आप कर लो बच्चों, तो आसानी से ये चैप्टर में भी आपका बेड़ा पार हो जाएगा, है ना। देखो ज्यादा नहीं है टॉपिक, छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, आराम से करके जाइए, हो जाएगा। नेक्स्ट आता है बच्चों हमारा चैप्टर नंबर फोर के ऊपर आते हैं हम लोग। चैप्टर नंबर फोर में से आपने क्या क्या करके जाना है, ठीक है। फोर चैप्टर कौन सा आपका, price determination in different markets, है ना, बहुत अच्छा चैप्टर है बच्चे ये। क्या है, टाइप्स ऑफ मार्केट्स पढ़ के जाइए। उसके बाद नेक्स्ट आता है बिहेवियरल प्रिंसिपल्स, है ना, फर्स्ट प्रिंसिपल, सेकंड प्रिंसिपल, ये पढ़ के जाना, इसके ऊपर क्वेश्चन रहता है। Change in demand and supply बच्चों। नेक्स्ट आता है characteristics of different forms of market. Next आएगा market condition in short run and long run, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। और एक आखिरी टॉपिक दिया है मैंने यहाँ पे, क्या आपका welfare implications of each of the market forms, ठीक है। ये छह टॉपिक्स आप करके जाइए, आसानी से ये चैप्टर में पास हो जाएंगे। अब आता है आपका last chapter, that is business cycle, ठीक है, कुछ ज्यादा भारी भरकम नहीं है इसमें, तो आसानी से बहुत इजीएस्ट चैप्टर है। चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर फाइव इजी चैप्टर ये है ना। तो क्या है सर इसमें different phases of business cycle, जो पीक पढ़ते हैं आप, कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपेंशन, ये पढ़ के जाना है। इंडिकेटर, लीडिंग इंडिकेटर आपने पढ़ा होगा, लैगिंग, है ना, कोइंसिडेंट्स, ये आपने पढ़ के जाना है, ठीक है। उसके बाद लास्ट आता है फीचर्स ऑफ बिजनेस साइकिल्स। बस ये तीन टॉपिक्स अगर कवर करते हैं तो ये आपका अच्छे से क्लियर हो जाएगा।